नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर विनूद रहना आज लाइबरेट के प्रेटफॉर्म से आप से बात कर रहा हूं मैं सेक्शुलोजिस्ट हूं और मैं सेक्शुल मेडिशन पिछले 20 साल से प्रेक्डिस कर रहा हूं स्वास्ते समस्या और समधान के नए विडियोज को देखने के लिए लाइबरेट के यूट्यूब कैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें दोस्तो बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स है जो आपने आपको सेक्शुलोजिस्ट कहते हैं लेकिन उनके पास कोई डिग्री नहीं है उनकी बात आप मत सुनिएगा क्योंकि एक सेक्शुलोजिस्ट ऐसा डॉक्टर होना चाहिए जिसके पास एक प्रॉपर डिग्री हो दोस्तो आज हम करेंगे बात मॉस्टर्बेशन के बारे में कि मॉस्टर्बेशन के वज़े से क्या-क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं अगर आप मॉस्टर्बेशन करते हैं बहुत बार ऐसे पेशन्स हमारे पास आते हैं वो कहते हैं साब हमको addiction है masturbation का और उसकी वज़े से हमको problems हो रही है ये सच है अगर आप बहुत ज़दा masturbation करते हैं या आपको addiction है masturbation का तो ये आगे जाके आपकी sexual life में बहुत दिक्कत करेगा दोस्तों अगर आप masturbation करते हैं तो उसका एक time होना चाहिए अगर वो आप हफ़ते में दो या तीन बार करते हैं तो उससे कोई problem नहीं होगी आप दिन में एक बार भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप मौस्टरबेशन दिन में एक बार से ज़्यादा करते हैं तो आपको आगे जाके दिक्कति हो सकते हैं वीक्नस हो सकता है क्योंकि जब भी आप मौस्टरबेशन करते हैं तो उस process से आपको आपका वीरा बहर आ जाता है, sperm बहर आ जाते हैं लेकिन अगर आप ये बार-बार करोगे, तो आपकी body में एक शमता होती है वीरा बनाएगी वो 24 या 48 गंटे में ही पूरा होता है लेकिन अगर आप बार-बार इस process को करते हैं, masturbation बार-बार करते हैं, बार-बार आप sperm को बाहर निकालते हैं तो आपकी body में deficiency हो सकती है, severe deficiency हो सकती है तो ध्यान रहें, अगर आप masturbation करते हैं, तो आप addicted ना हो जाएगे masturbation करना गलत नहीं है, बहुत सारे आप डॉक्टर कर पा जाएंगे, वो आपको कहेंगे कि अगर आप masturbation करते हैं, तो आपको इससे problem होगा, नहीं, इससे कोई problem नहीं है Pense एक muscle है, अगर आप muscle की exercise continuous करते रहेंगे, तो वो fit रहेगा तो इसी लिए, अगर आप masturbation daily करते हैं, या alternate days करते हैं, तो उससे एक आपको ये फाइदा है कि आपका जो Pense है, वो stand होता रहेगा, erectile dysfunction ही होगा, sexual dysfunction ही होगा बहुत जरूरी है, अगर आप अपने sexual life को ठीक रखना चाहते हैं, masturbation करना क्योंकि जब आप masturbation करते हैं, तो आपका penis खड़ा हो जाता है, उसको आदत रहती है खड़ा होने की उसके जो vessels है, वो dilator रहते हैं, उनको stenosis लिए होता है बहुत सारे patients क्या करते हैं, वो masturbation करना बंद कर देते हैं, उनको लगता है कि बहुत कमजोरी आएगी या बहुत दिकत होगी, और उसके बाद उनमें बहुत सारी problems हो जाती है, erectile dysfunction हो सकता है sexual dysfunction होता है, बहुत बार ऐसा देखा गया है, अगर आप masturbation ज्यादा करते हैं तो इस वज़य से आपको premature ejuculation की problem हो सकती है What is premature ejuculation? जिसको अर्ली discharge कहते हैं ये एक ऐसा process है, जब आप sex करते हैं, sex आपका ज्यादा देर तक नहीं चलता है एक से दो मिनट में आप discharge हो जाते हैं दोस्तों, अगर आपको एक proper sexual intercourse करना है तो उसके लिए आपको minimum 25 से 45 मिनट तक sex करना है क्योंकि एक female पांच या 10 मिनट में अर्गाजम नहीं पाती है अगर आप continuous एक female के साथ sex करते हैं, तो उसको 20-25 मिनट चाहिए so that she is getting orgasm females को multiple orgasms चाहिए अपने आपको satisfy करने के लिए और अगर उस दोरान male sex करता है और वो जल्दी discharge हो जाता है तो आपकी female जो है जो partner है वो unsatisfied रहेगी तो ध्यान रहे दोस्तों अगर आपको sex life बढ़िया रखनी है तो उसके लिए तीन चार चीज़ों का ध्यान जरूर रखना है अगर आप smoking करते हैं तो smoking को बंद करें कम करें अगर आप chain smoker है तो आपको erectile dysfunction आगे जाके 100% होगा क्योंकि जो ही आप smoke करते हैं तो वो सारा smoke lungs में जाता है lungs के थूरू सारा जो ये smoke है वो पूरे हमारे body में फैलता है और हमारे नसों को stronosis करता है बंद कर देता है उसकी वज़ा से आपकी circulation जो है उसमें problem आ जाती है दोस्तों अगर आप ज़्यादा drink करते हैं तो ये भी एक हानीकार की effect हो सकता आपको drink कम करें अगर नियम इतलूप से आप drink करते हैं तो आप इसमें कोई हानी नहीं है 20 गंटे में 8 गंटे सोना mandatory है साथ से 8 गंटे अगर उससे आप कम सोते हैं तो आपको problem हो सकती stress कम लेना है दोस्तों आलरड़ी हमारी जो life है आजकर वो बहुत stressful है और उसके बाद हम stress कैसे बढ़ाते हैं हम बहुत देर तक mobile पर बैठते हैं whatsapp पर बैठते हैं वीडियोज देखते हैं यूट्यूब वीडियोज देखते हैं दोस्तों ये भी आपको stress बढ़ाता है तीवी देखते हैं तीन चार गंटे टीवी देखते हैं दोस्तों उसको भी बंद करो सवेरे उठे एक गंटा वॉक करें ब्रिस्कवा का आपने करना च्छे से साथ किलमेटर आपने चलना है दस से पंद्रा बदाम बिगो के खाये सवेरे एक से दो अक्रोट बिगो के खाये सवेरे आप ब्रोकली खा सकते हैं हफते में दो से तीन बार आपका testosterone level बढ़ेगा आप काली उरत की दाल खा सकते हैं आपका sex पौर बढ़ेगी अगर आप 99 चेरें तो आप मशली ले सकते हैं मशली हफते में दो या तीन बार खाईए उससे बहुत फरक पड़ेगा दोस्तों अगर आपको अपने आपको healthy रखना है तो आपको एक छोटा सो नुस्का देता हूँ मैं अगर आप हर दिन दो टमाटर थोड़ी सी कच्ची हल्दी थोड़ी सी अध्रक पांच दस पते नीम के पांच दस पते पुदिने के पांच दस पते दनिये के उसको grind करेंगे और उसमें पानी डालेंगे एक या दो गिलास और फिर वो आप सवेरे पीएंगे या शाम को पीएंगे उसके बाद वाग करने जाएंगे दोस्तों आप में बहुत ज़्यादा एनरजी आएगए डाइट पे द्यान देना है उवरिटिंग नहीं करनी है वेट को कम करना है रेडक्शन पे लाना है आपका ब्यमाई एग्जेक्ट ठीक होना चाहिए अगर आपकी 6 फूट है तो आपका वेट 70 किलो से ज़्यादा नहीं होना चाहिए डाइट इस वेरी इंपॉर्टन शाम को ज़्यादा खाना नहीं खाना है आप हैवी ब्रिफ पास कर सकते हैं दिन में नॉर्माल लंच कर सकते हैं सूप पी सकते हैं फ्रूट्स को ज्यान देना है फ्रूट्स 200,500,300 ग्राम दिन में देली खाना है रोटेशन पे फ्रूट्स खाओ कभी सेब खाया कभी पपीता खाया कभी केला खाया कभी संत्रा खाया फ्रूट्स को रोटेट करना उससे आपको मल्टि विटमस मिलेंगे अगर उसके बाद भी आपको problems आती हैं तो दोस्तो आपको एक अच्छे sexologist के पाँ जाना जाएए अगर आप एक अच्छे doctor के पाँ जाते हैं तो आपकी problem ठीक हो जगती है दोस्तो library ऐसा एक platform है जहां पर आपको अच्छे और पड़े लिखे doctor मिलेंगे अगर आप मेरे से मिलना चाते हैं मेरे से बात करना चाते हैं आप लाइबरेट पर आएं मेरे को डूंडे मेरा नाम डॉक्टर विनोध रहना है और मेरे से आप डिरेक्ट एपॉट्मेंट ले सकते हैं आप मेरा नमबर गूगल में भी सर्च कर सकते हैं गूगल में मेरा नंबर है, डॉक्टर विनोज रहना, सेक्सलोजिट आप ढूंडेगे, आपको मेरा नंबर मिलेगा, अगर आपको कोई भी question हो, आप मेरे को direct लिखें, मेरे से बात करें, लाइब्रेट पर लिखें, कमेंट्स करें, मैं कोशिश करूँगा कि हर एक question का आपका answer करो, आज के लिए इतना ही, धनिवाद!